इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Farotive 300 ER tablet एक एंटीबायोटिक दवा है जिसे मुख्य रूप से फेफड़ों और मूत्रपथ के संक्रमण के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल त्वचा और स्त्रीरोग संबंधी संक्रमण के इलाज में भी किया जा सकता है। इसका इस्तेमाल आमतौर पर ऐसे इन्फेक्शन के लिए किया जाता है जो एंटीबायोटिक्स से ठीक नहीं होते हैं। Farotive 300 ER tablet अपनी वर्ग की एकमात्र ऐसी दवा है जिसे मौखिक रूप से यानी कि मुंह से लिया जा सकता है। इसे खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है। आपका दवा के प्रति आपका रेस्पॉन्स क्या है और दवा की खुराक और इलाज की अवधि संक्रमण की गंभीरता पर निर्भर करती है। इसे हर रोज एक ही समय पर ले जाएं और कोर्स पूरा करें, भले ही आपको बेहतर लगने लगा हो। यदि आप इस दवा को बहुत जल्दी लेना बंद कर देते हैं तो संक्रमण वापस आ सकता है या बदतर हो सकता है। इस दवा के सबसे आम साइड इफ़ेक्ट में रैश, मिचली आना, पेट में दर्द और डायरिया यानी कि दस्त शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं और अपने आप ठीक हो जाते हैं। हालांकि अगर लंबे समय तक वो आपको परेशान करते हैं या बने रहते हैं तो कृपया अपने डॉक्टर से बात करें। इसका उपयोग करने से पहले अगर आपको किसी भी एंटीबायोटिक से एलर्जी है या आपकी किडनी या लिवर संबंधी कोई समस्या हो तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दें, क्योंकि इनमें से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इस दवा का प्रभाव उन पर पड़ सकता है। गर्भवती और स्तनपान करने वाली माताओं को शिशु पर किसी हानिकारक प्रभाव को रोकने के लिए डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।